ईश्वर से जुड़ने के लिए ये पांच भाव कर सकते हैं आपकी मदद। हमारा वास्तविक संबंध परमात्मा से है। शास्त्रों में बताया गया है। हम संतों और महापुरुषों से सुनते भी हैं कि जीव जगत का नहीं, जगदीश का अंश है। बाबा तुलसीदास जी ने भी कहा है, ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुखरासी। तो परमात्मा से हमारा जो संबंध है वह नित्य है और वास्तविक है। संसार से जो संबंध है यह माना हुआ है और अनित्य है। पहली बात तो यह कि इस वास्तविकता को हम स्वीकार करें, इस सत्य का हम अनुभव करें कि हम भगवान के हैं और भगवान हमारे हैं। यहाँ तक कि यह शरीर भी हमारा नहीं है। शरीर के साथ हमारा जो संबंध है वह माना हुआ है और अनित्य है। आज इस शरीर में है, इससे पहले किसी और शरीर में हम थे, कल फिर किसी और शरीर में होंगे। तो शरीर भी हमारा नहीं है, यह अनित्य है और छूटने वाला है। देखो, व्यवहार में इसका भी महत्व है। यह मेरी माता है, यह मेरे पिता है, ये मेरे बच्चे हैं, यह मेरे पति है, यह मेरी पत्नी है। इन सबके प्रति मेरा जो कर्तव्य है, व्यवहार जगत में मुझे उसका पालन करना पड़ता है और करना चाहिए। इसलिए व्यवहार जगत में ये जो संबंध है, चाहे माने हुए हो, लेकिन उनका भी व्यवहार जगत में महत्व है। आध्यात्मिक रूप में देखा जाए तो संसार के चाहे जितने भी संबंध हैं, चाहे वस्तु के साथ हो, चाहे व्यक्ति के साथ, ये माने हुए हैं और अनित्य हैं। इसके विपरीत ईश्वर के साथ हमारा जो संबंध है वह वास्तविक और नित्य है। अब जब यह बात समझ में आ जाए, यह सत्य समझ में आ जाए, तो फिर सवाल उठता है कि उस संबंध को क्या नाम दिया जाए। कोई भी नाम दे लीजिए, फर्क नहीं पड़ेगा। आप चाहे किसी की पूजा आराधना करें, तत्व एक ही है, सत्य एक ही है। यह भक्त की रुचि के ऊपर निर्भर करता है, भक्त की भूमिका के ऊपर निर्भर करता है। वैसे भक्ति मार्ग में पांच प्रकार के भाव बताए गए हैं। अपनी रुचि के जिस भी भाव से हम युक्त हों, वैसा संबंध हम ईश्वर के साथ, इष्ट के साथ बना ले। जैसे नंद और यशोदा का वात्सल्य भाव है कृष्ण के प्रति, राधा और गोपियों का श्रृंगार भाव है, हनुमान जी का दास्य भाव है। उसको चाहे तो आप सखा मान लीजिए और साख्य भाव से भजिए। अलग-अलग भूमिका के अनुसार आप अलग-अलग भाव से, लेकिन उस परम सत्य से ही युक्त होते हैं। उपनिषद भी कहते हैं कि जीव और शिव नित्य सखा है। तो ईश्वर को माता-पिता मानो। भगवान ज्ञान स्वरूप है, उनको नहीं जाना तो जितना भी जाना है सब व्यर्थ है। भगवान ज्ञान स्वरूप भी है और ज्ञेय भी है। इसलिए भगवान से जो नाता हमारा जुड़ जाए वह काफी है। वे गुरु के रूप में ज्ञान प्रदाता भी हैं।
इसलिए तो कृष्ण को भी हम जगतगुरु कहते हैं और शंकर जी को भी त्रिभुवन गुरु कहा गया है। भगवान श्री कृष्ण को कृष्ण वंदे जगतगुरु कहा गया है और शंकर जी के लिए कहा गया है कि तुम त्रिभुवन गुरु वेद बखाना। हे भोलेनाथ, आप त्रिभुवन गुरु हैं। उस भाव से भी आप भगवान के साथ जुड़ सकते हो। भगवान की भक्ति ही भक्त की निधि है। वह मिल जाए तो फिर पाना क्या शेष रह जाता है।